कोरोना का दो वेव तो हम झेल चुके हैं, अब एक तीसरी वेव की आवाज़ आ रही है, तो हमें लगा आज कोरोना के बारे में आपको बताना होगा। कोरोना का ये जो नेक्स्ट अवतार है, जिसको हम लोग बोलते हैं Omicron बहुत पॉपुलरली, और मेडिकल भाषा में बोलते हैं B dot one dot one two five twenty nine. ये जो स्ट्रेन है, स्ट्रेन मतलब ये जो वायरस है जो वुहान से निकली थी इंडिया में, वो डेल्टा वायरस सेकेंड वेव में नाम था, और उसकी कुछ और म्यूटेशन मतलब वो चेंज होते गई, और अब जो अवतार आई है जो साउथ अफ्रीका से फिर से फैल रहा है, यूरोप में फैल चुका, अमेरिका में फैल चुका, ब्रिटेन में बहुत नंबर्स बढ़ रहे हैं, फ्रांस में बढ़ रहे हैं, तो नेचुरली इंडिया में भी आने वाला है। और सब डरे हुए हैं, मीडिया इसको लेके बहुत सारी बात कर रही है, तो मेरे को लगा मुझे भी आपको कुछ बतानी चाहिए। पर मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ, मैं आपको एक भरोसा दे रहा हूँ कि इस Omicron से बहुत ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? पहले मैं एक दो स्टडी के बारे में बात करूँगा। अभी हांगकांग में एक स्टडी हुई जहाँ पे इन्होंने दिखाया Omicron जो है, ये जो कोविड का वायरस है, ये बहुत जल्दी रिप्लिकेट करता है, माना जाता है सत्तर टाइम स्पीड से रिप्लिकेट करता है, मतलब एक पहुंचा सत्तर गुना स्पीड से बढ़ेगा अगर डेल्टा को ले तो। इसका मतलब है बहुत जल्दी फैलने वाला है, लाखों लोगों तक फैल चुका साउथ अफ्रीका में और अब ये कम होते जा रही है, तो नेचुरली फैलेगा तो सही और इंडिया में भी फैलेगी। पर इसके सबसे अच्छी बात यह है कि ये जब लंग टिश्यू में डाल के इसको देखा गया तो ये दस गुना कम नुकसानदायक है, मतलब दस गुना कम टिश्यू में रिप्लिकेट कर रहा है। इसका मतलब लंग्स में पहुंच भी गया तो ये बहुत जल्दी मारा जाएगा और बहुत बड़ा कोई नुकसान नहीं होने वाला। हॉस्पिटलाइजेशन अस्सी परसेंट कम हो गया है अगर कंपेयर करें डेल्टा के हिसाब से, तो फिर हॉस्पिटल में ज़्यादा एडमिट करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे फ्लू होता है, जैसे जुकाम आती है, आई और जुकाम चली गई, ऐसा ही होने वाला है। तो इसको लेके पैनिक ना करें। फिर भी आदमी बोलता है पैनिक ना करूं तो करूं क्या? मैं बोला देखिए, एक चीज़ तो आपको करना ही पड़ेगा कि मास्क लगाना पड़ेगा, सोशल डिस्टेंसिंग रखना पड़ेगा, हाथ धोने की प्रक्रिया चालू रखनी पड़ेगी, बहुत गैदरिंग में जाने का, ट्रैवलिंग को कम करना पड़ेगा। ये तो देखिए करना चाहिए, कोई भी जुकाम, कोई भी इन्फेक्शियस डिजीज हो, दूर तो रहना ही पड़ेगा। पर आपसे ये बात मैं आपको बता सकता हूँ, अगर हो भी गया और आपको दो चार दिन बेड पे रहना पड़ा, जुकाम होके ठीक हो गया, इससे एक और अच्छी बात होने वाली है कि आपको बूस्टर डोज की उतनी जरूरत नहीं है। जो आपके अंदर इम्यूनिटी वो पैदा करके जाएगा वो आपका बूस्टर डोज का काम करेगा। आजकल देख रहे हैं बहुत सारे कंट्री में तीसरा बूस्टर, चौथा बूस्टर, इंडिया में तो अभी पूरा वाली सर्कल ही कंप्लीट नहीं हुई दो दो की, पर जो बूस्टर डोज है आप समझ लीजिए अगर आपको Omicron हो गया तो एक बूस्टर डोज आपको लग गया। तो इसलिए बहुत ज्यादा पैनिक करने की जरूरत नहीं है। हालांकि बचे रहना तो सबका हक बनता है, सरकार भी एडिक्वेट स्टेप ले रही है और सारे हॉस्पिटल तैयारी में है और Omicron आने वाला है, ये बात पक्की है।
थर्ड वेव आएगी पर उतनी मरने वाली बात नहीं होगी। और अब तो बहुत सारी वायरस का पिल्स भी आ गया, उसके बारे में मैं वीडियो बनाऊंगा आपको। पर अभी आपको सिर्फ एक चेतावनी दिया हूं कि बचे रहिए, पर आशा दिया हूं कि इससे ज़्यादा लोग मरेंगे नहीं, और आपको हो भी जाए तो मान के चलिए वैक्सीन का काम करेगा आपके लिए। Thank you so much. इस वीडियो को आप ज़रूर लोगों तक पहुंचाइए। मैं जानता हूं सारे लोग डरे हुए हैं कि इससे तो सब काम बंद हो जाएगा, सारे लॉकआउट हो जाएगा। ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, होगा और चली जाएगी, कोई बहुत बड़ा नुकसान नहीं करके जाएगा। लहर गया, ये सुनामी नहीं है, ये समझ लीजिए लहर आया, साइक्लोन आया और चला गया। थोड़ा बहुत नुकसान करेगा, बड़ा नुकसान नहीं करेगा। चलिए आज यहीं पे आपसे विदा लेता हूँ। Thank you so much.